अब मैं मुख मंत्री से अपील करता हूँ किवाएं और अपनी बातें आपके सामने रखें मुख मंत्री जी मैं इस मैंज के माधम से पुना सिरियाडवानी जी से अपील करना चाहता हूँ अपनी जात्रा को अस्थगीत कर दें अस्थगीत करके वो दिली वापस चले जाएं जेशित में अगर इंसान ही नहीं रहेगा इंसान नहीं रहेगा तो मंदिर में घंटी कौन बजाएगा या कौन मा जाएगा जब इंसानियत पत्खत्रा हो इंसान नहीं रहेगा तो मस्चिद में इबादत कौन देने जाएगा 24 गंडा मैं निगाह रखा हूँ हमने अपने सासन के तरफ से अपने तरफ से पूरा उनकी सुरख्षा का भी बेवस्था किया लेकिन दूसरे तरफ हमारे सामने सवाल है अगर एक नेता और एक परधान मंत्री का जितना जान का कीमत है उतना आम इंसान का जान का भी कीमत है हम अपने राज में मतलब दंगा फसाद को फैलने नहीं देंगे जहां फैलाने का नाम लिया और जहां बवेला खड़ा करने का नाम लिया तो फीड हमारे साथ चाहे राज रहे या राज चला जाए हम इस पर कोई समझाता करने वाले नहीं है